नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं रचा शर्मा। Bihar विधान परिषद की खाली दो सीटों के लिए आज से नामांकन की प्रक्रिया की शुरुआत हो गई है। आपको बताएं कि 11 जनवरी से 18 जनवरी तक नामांकन की प्रक्रिया रखी गई है और इसके साथ आपको बताएं कि 28 जनवरी को इस दोनों सीटों के लिए चुनाव होने हैं। हालांकि दावेदार कई हैं, लेकिन खबर ये भी है कि इस बार मुकेश सहनी और अशोक चौधरी पर ये दाव खेला जा सकता है, क्योंकि मंत्री बने रहने के लिए ये ज़रूरी है कि वो नेता दोनों सदनों में किसी सदन के सदस्य हो। ऐसे में बिहार सरकार में दो मंत्री अशोक चौधरी और वीआईपी प्रमुख मुकेश सहनी ऐसे मंत्री हैं जो किसी भी सदन के सदस्य नहीं हैं। ऐसे में कहा जा रहा था कि ये दोनों जो मंत्री हैं उन्हें विधान परिषद भेजा जा सकता है। हालांकि ये तो वक्त बताएगा, चुनाव के नतीजे बताएंगे, लेकिन आज ही बड़ी खबर कि आज से nomination की प्रक्रिया की शुरुआत हो गई है। पूरी खबर क्या है आपको बताते हैं। Bihar विधान परिषद की दो सीटों के लिए 11 से 18 जनवरी तक प्रमंडलीय आयुक्त के कार्यालय में नामांकन होगा। इस संबंध में नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। 19 जनवरी को नामांकन पत्रों की छंटनी होगी। 21 जनवरी तक नाम वापस लिया जा सकता है। 28 जनवरी को सुबह 9 बजे से शाम 4 बजे तक मतदान होंगे। उसी दिन यानी कि 28 जनवरी को ही मतगणना भी होगी। राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी और विनोद नारायण झा के परिषद सदस्य की सीट खाली होने के कारण चुनाव कराया जा रहा है। नामांकन को लेकर प्रमंडलीय कार्यालय में तैयारी पूरी कर ली गई है। प्रमंडल कार्यालय में मजिस्ट्रेट और पुलिस बल की तैनाती भी कर दी गई है। आपको बता दें कि चुनाव आयोग की तरफ से ये निर्देश दिया गया था और नोटिफिकेशन जारी किया गया था कि बिहार सहित तीन राज्यों में विधानसभा की विधान परिषद की 15 सीटों के लिए चुनाव की घोषणा हो चुकी है, तो इनमें बिहार की दो सीटों पर उपचुनाव होने हैं। चुनाव आयोग की तरफ से उत्तर प्रदेश में 12, बिहार में 2, आंध्र प्रदेश में एक विधान परिषद की सीट के लिए 28 जनवरी को मतदान होने हैं और इसको लेकर nomination की प्रक्रिया आज से शुरू हो रही है। आपको बताएं कि इस दौरान कोरोना संक्रमण के बचाव और गाइडलाइंस का पालन भी करना जरूरी है। निर्वाचन आयोग ने Bihar विधान परिषद की दो सीटों पर उपचुनाव की घोषणा बुधवार को ही कर दी थी। दोनों सीटें भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेताओं के अलग अलग सदनों के सदस्य चुने जाने के कारण खाली हुई है, यानी कि ये दोनों जो सीटें हैं वो बीजेपी कोटे से हैं। लेकिन खबर ये सामने आ रही है कि मुकेश सहनी और अशोक चौधरी को इन सीटों के लिए दावेदारी पेश कराई जा सकती है।
आपको बताया कि सुशील कुमार मोदी की सीट की अवधि 5 मई 2024 तक, तो विनोद नारायण झा की सीट की अवधि 21 जुलाई 2022 तक है। दोनों सीटों के लिए 28 जनवरी को चुनाव होंगे। इसके लिए आज से nomination की प्रक्रिया शुरू हो रही है। तो बीजेपी के दो दिग्गज नेताओं के दूसरे सदन में जाने के बाद से ये दोनों सीटें खाली हुई है, जिस पर उपचुनाव होने हैं। 28 जनवरी को ही मतगणना भी होगा, उसी दिन वोटिंग भी होगी और रिजल्ट भी जारी कर दिया जाएगा। लेकिन फिलहाल कौन दावेदार होगा, किसकी तरफ से कौन से चेहरे को सामने लाया जाएगा, ये कहना उचित नहीं है, क्योंकि आज से nomination की प्रक्रिया शुरू हो रही है। ऐसे में कौन-कौन से दावेदार अपनी दावेदारी पेश करेंगे, देखना होगा। फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे News4nation. नमस्कार।